What is up guys, we are back with a new video, so आज किस वीडियो में हम compare करेंगे जो की हमारा return होगा एक FD के अंदर और 12% कलब के अंदर, okay, so most of the time हम अपने पैसो को invest करने के लिए use करते हैं एक fixed deposit का, यानि हम अपने back count में उस पैसो को fixed deposit करा देते हैं, जिसके ओपर हमें hardly 4-6% का return मिल रहा होगा in a year of time, okay so किस तरीके से हम 12% कलब का use करके एक अपने पैसो के ओपर एक better return और एक better liquidity प्रवाइड कर सकते हैं, okay, so let's get started with this video, उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो, तो इस लाल करर के आइकन को दबा के चैनल को subscribe करें, वीडियो पसनाती वीडियो को like करें, okay guys, let's get started with this video, so हम इसमें use करते हैं पहले grow का FD calculator, उससे हम calculate करेंगे कि अगर हम 24,000 रुपे invest करते हैं FD के अंदर, एक interest के लिए जो कि अपने पास 5.4, 5.6 का असपास, तो हमें by the end of the year कितना return मिल रहा होगा, so इसके अंदर हमें मिल रहा होगा कुछ 1590 रुपे के आसपास, कुछ return हमें मिलेगा by the end of the year, okay, so अगर हम same amount 24,000 है जो हमारा उसको हम invest करते हैं 12% कलब के अंदर, जो की एक भारत पे काई एप है, जिसके उपर से हम पैसो को rent भी कर सकते हैं और वहां से हम loan भी ले सकते हैं, यानि कि हम उसमें invest भी कर सकते हैं पैसे के उपर हमें fixed 12% का return मिल रहा होगा, okay, और anytime हम उन interest payout होगा, so इसमें अगर हम use करते हैं, 24,000 रुपे invest करते हैं, so इसके अंदर हमें by the end of the year कुछ 890 रुपे मिल रहे होगे, जो की हमारी FD से 1300 रुपे extra है, okay, so हम 12% कलब का use कर सकते हैं, अपने पैसो को एक अच्छे से grow कराने के लिए, क्योंकि जो हमारी FD होती है, उसके अ जाके अपने पैसो को कुछ हद तक grow करा सकते हैं, okay, so अगर आपको 12% कलब आप को डाउनलोड करना हो, so description में यह लिंक से इस अप को डाउनलोड करें, so वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, अगर अभी तक आपने नहीं किया